हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज हम 21 दिसंबर 2021 का पेपर टू का हिंदी का सेक्शन देखेंगे। cdp का सेक्शन आपको चैनल पर मिल गया है और 21 दिसंबर paper 1 का भी जो cdp, evs और हिंदी का सेक्शन आपको चैनल पर मिल गया है, वो आप जाकर देखें, अपने क्वेश्चन मिलाएं और हमें बताएं कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। आज हिंदी का जो सेक्शन है उसमें देखेंगे और अपना चेक करिए। आपको मैंने समय व्यर्थ न कर, मैं व्यर्थ नहीं करूँगा, आपको बता दिया है मैंने आपको आंसर की कैसे देखनी है। आप cdp वाली वीडियो को जब शुरू करेंगे उसमें आपको मैंने सारा डिटेल में बिल्कुल बताया है, नहीं तो मैं एक वीडियो और बना दूंगा। चलिए आप शुरू करते हैं। हिंदी के सेक्शन देखेंगे। हिंदी का लैंग्वेज टू है जिनके पास, वो देखें। 21 दिसंबर 2021 का पेपर है, पेपर टू। तो हिंदी सेक्शन में या लैंग्वेज सेक्शन में किसी में भी कह लीजिए, गड़बड़ क्या कर रखी है इन्होंने, इन्होंने रिपीट रिपीट क्वेश्चन देख रखे। जैसे ये पैराग्राफ है हमारे देश गणतंत्र व्यवस्था के बारे में, ये पूरे यहाँ से लेकर यहाँ तक, फिर दोबारा फिर रिपीट हो गया। तो इसलिए चलिए हम यहाँ से देखेंगे आंसर इनके। गणतंत्र व्यवस्था को चलाना, चलाया जाता है, यानी चला सकता है। कौन चला सकता है? सुयोग्य और अनुशासित लोग, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन। एक सौ इक्कीस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन। अनुशासन क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी टू देखेंगे, एक सौ बाईस। अनुशासन संक्र-, संक्रामक होते हैं, तो क्या होगा? एक अनुशासन होता है तो दूसरे भी हो जाता है। अगर मान लीजिए एक टीम वर्क के तौर पर हम काम करें, एक टीम वर्क के तौर पर एक क्लासरूम में या ऑफिस में एक व्यक्ति अगर अनुशासन में रहेगा, अगर मान लीजिए टीचर या बॉस एक तरह से अनुशासन में रहेगा, तो उसके जो सहपाठी हैं या फिर उसके जो स्टूडेंट हैं या उसके जो कलीग हैं, बॉस के कलीग हैं, तो वो भी अनुशासन में रहने लगेंगे। तो एक को देख के दूसरे वाली बात हो जाएगी। तो यह आने की ऑप्शन नंबर तीन।
क्वेश्चन नंबर 123 यानी 123 देखते हैं। कोई व्यक्ति सामाजिक स्तर पर अनुशासन का पालन क्यों नहीं कर पाता? देखिए, सामाजिक रूप से समाज के नियमों का पालन की इच्छा के कारण जो समाज के नियम है वो थोड़ा सा अलग वे में कहते हैं। अगर हम अनुशासन में चलें तो समाज के नियम में कहीं ना कहीं हम थोड़ा सा बाधा उत्पन्न कर देंगे, क्योंकि समाज और संस्कृति और धर्म ये थोड़ा सा अलग वे में लेके चलते हैं और सामाजिक नियम जो है वो अलग चलते हैं और अनुशासन अलग। ठीक है, तो चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। पद चिन्हों को अनुसार, पद चिन्हों के अनुसार अनुसरण करना, सॉरी पद चिन्हों का अनुसरण करना कथन का भाव क्या कहता है? किसी विचारधारा को अनुसरण करना, यानी कि ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा इसका आंसर। अनुशासन, क्वेश्चन नंबर 125 देखते हैं। अनुशासन शब्द व्याकरण की दृष्टि से क्या है? भाववाचक संज्ञा, भाव बता रहा है एक तरह का। क्वेश्चन नंबर 126 देखते हैं। हमारे देश गणतंत्र व्यवस्था पर आधारित देश है, तो ये किस तरह का वाक्य है? ये सरल वाक्य है। क्वेश्चन नंबर 127 देखते हैं। अनुशासन एक जीवन मूल ये है, इसलिए क्या होगा? इसका ऑप्शन होगा हमारे अनुशासन पूर्ण व्यवहार करना चाहिए, हमें अनुशासन पूर्ण व्यवहार करना चाहिए। अनुशासन, अनुशासित शब्द में प्रत्यय और उपसर्ग की बात पूछी है, तो उपसर्ग और प्रत्यय अनु तो हो जाएगा इसका, फिर शासित इत यानी कि इत, ऑप्शन नंबर 3। ये भी दूसरा पैराग्राफ दिया गया है, ये भी एक तरह से लोकतांत्रिक के या फिर हमारे देश के बारे में भी बताया गया है। तो चलिए इसमें भी रिपीट है क्वेश्चन, आगे देखते हैं फिर यहाँ से। क्वेश्चन नंबर 129, लोग को जागृत करने से तात्पर्य है क्या है? समाज में जागृत और चेतना फैलाना, यानी कि ऑप्शन नंबर 2।
किस शब्द में किसी प्रत्यय का प्रयोग नहीं किया गया है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा संसद, ऑप्शन नंबर पहला। कौन सा कार्य समाचार पत्र नहीं करते? समाचार पत्र सेना और राजनीतिज्ञों के तालमेल नहीं बढ़ाने का काम करते, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर 132 देखते हैं। मीडिया यानी समाचार पत्र को लोकतंत्र का चौथा खंभा कहा गया है, क्योंकि हमारे जो देश में है चौथा खंभा, एक चीज आप याद रखें, चौथा खंभा हमें मीडिया को कहा जाता है। तो मीडिया शेष खंभों के सजग सचेत करने का काम करती है, यानी सचेत सचेत करने वाला ऑप्शन हो जाएगा फोर। लोकतंत्र का विग्रह और समास होगा तो लोक का तंत्र, यानी ऑप्शन नंबर टू। 133 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू। समाचार पत्र के महत्वपूर्ण होना वाले कारण, एक कारण कौन सा है? लोकमत को सरकार तक पहुंचाना, यानी जो लोक के मत हैं वो सरकार तक पहुंचाना, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर 135, संस्कृति शब्द में एक प्रत्यय लगाने के हो जाएगा सांस्कृतिक, इसका सीधा सीधे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। ये कई बार पूछा गया है ओल्ड पेपर में भी, तो इसको स्टार लगा लीजिए, आगे भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं 136, स्किनर के अनुसार भाषा डैश का विषय है, तो वो अनुकरण का विषय है, यानी कि ऑप्शन नंबर टू। उच्च क्वेश्चन नंबर 137 देखें, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चे सूचित भाषा शैली का प्रयोग कर सकते हैं, एक महत्वपूर्ण उद्देश्य, इस उद्देश्य को प्राप्त करने में डैश सहायक है, तो साहित्यिक पाठ, यानी साहित्य पाठन वाली जो बात आ रही है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। सहज और स्वाभाविक मौलिक अभिव्यक्ति तब संभव होती है जब बच्चे को बातचीत के अवसर दिए जाएं। तो अवसर देने वाली बात जहां हो रही है तो वही ऑप्शन हो जाएगा इसका, क्योंकि अंक दिलाना, पाठ के दिलाना और विचारों वाली बात नहीं होगी, यानी ऑप्शन नंबर टू।
भाषा कोश देखने की आदत विकास डैश में सहायक नहीं है, तो नहीं पूछा गया है। इसमें मौलिक अभिव्यक्ति के विकास की बात नहीं होती, क्योंकि डिक्शनरी किसका काम करती है? शब्द भंडारण, व्याकरण की त्रुटि, शब्दों का नाम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 140 देखेंगे। प्रश्न पत्र बनाते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कक्षा में सभी स्तर के बच्चे हैं। बच्चों के स्तर के हिसाब से ही क्वेश्चन पेपर बनाया जाता है, क्योंकि बच्चे एक हाई पावर का बच्चा, एक नॉर्मल पावर का बच्चा, एक स्लो पावर का बच्चा, उन तीनों के हिसाब से पेपर बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 141 देखेंगे। पर श्री कृपाण कटार इस समय के हथियार हैं थे, जिसके बारे में बोल रहा होगा। आजकल के हथियारों के नाम पता करो, यह प्रश्न डैश में सहायक है। तो जो ये बात हो रही है तो वो बाहरी जीवन को कक्षा की दुनिया से जोड़ने की बात कर रहा है, ऑप्शन नंबर वन। 142 देखेंगे, लिखित अभिव्यक्ति में सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है तो क्या होता है? विचारों की मौलिकता। जब विचारों की मौलिकता होगी तभी क्वेश्चन सही होगा। ये रिपीट क्वेश्चन है ओल्ड पेपर से। कक्षा आठ के सुमित को लिखते समय कठिनाई का तो डिसग्राफिया हो जाएगा, लिखने वाली बीमारी या विकार ग्राफिया, ऑप्शन नंबर टू। एक चीज और, डिसकैलकुलेशिया, ग्राफिया और कैल डिसलेक्सिया, ग्राफिया और कैलकुलेशिया, ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बार यही पूछे जाते हैं, तो इसलिए इनका ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर 144 देखते हैं। बच्चों को मौलिक प्रश्न पूछने के अवसर देना भाषा कक्षा का एक डैश प्रयास है, तो वो कौन सा है? सराहना, सराहना करने वाली, यानी कि एक तरह से इम्पोर्टेंट। क्वेश्चन नंबर 145 देखते हैं। रोहित लिखते समय सहज अस लिखते समय आंसर अनुभव गलत करता है, तो इसका क्या होगा? उसके कारण को पता लगाने की का, ये पता लगाने वाले काम हो रहे हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। ये भी रिपीट क्वेश्चन है ओल्ड पेपर का। आप इतना टाइम मत लगाइए, क्योंकि देखिए अगर आप पेपर में बैठे हैं आपको 150 मिनट मिलते हैं।
और 150 ही क्वेश्चन होते हैं। तो सिर्फ कीवर्ड को पढ़िए, जैसे लिखित लिखते समय गलत प्रयोग कर रहा है तो इस तरह से आप पढ़िए और क्वेश्चन के ऑप्शन देके बस सीधे आंसर को टिक लगाइए, तभी आपका समय बचेगा। जैसे मैथ, कोई मैथ का स्टूडेंट नहीं है तो फिर वो मैथ में अपना समय लगाए, क्योंकि मैथ के जब पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व करने वाले आते हैं तो उसमें आप समय लगाए। क्वेश्चन नंबर 146 देखते हैं। प्राथ-, उच्च प्राथमिक स्तर की बात कही। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्यपुस्तक का निर्माण करते समय सर्वाधिक महत्वपूर्ण होते हैं विभिन्न प्रकार के साहित्य, यानी कि ऑप्शन नंबर वन। प्रश्नों की संख्या नहीं होगा, हिंदी तो भाषा का साहित्यकार नहीं होगा, प्रसिद्ध साहित्यकार नहीं, विविध प्रकार के साहित्य। विभिन्न प्रकार के क्यों? क्योंकि डाइवर्सिटी वाली बात अभी हमारे देश में है, क्योंकि सभी धर्मों का सम्मान करना है हमें, सभी जातियों का, सभी संस्कृति का, इसलिए विभिन्न प्रकार के साहित्य होने जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 147 देखते हैं। पाठन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है वो क्या हुआ? अर्थ, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर 148 देखते हैं। सामाजिक अंतःक्रिया भाषा के विकास के में सहायक होती है, यह विचार डैश का है, तो वाइगोत्स्की के विचार हैं, option number four. Question number 149 देखते हैं। व्रत अशुद्धि के प्रति बहुत ही अधिक कठोर बर्ताव। देखिए वर्त सिर्फ वर्तनी की अशुद्धि वाले की बात हो रही तो कठोर है, और यहाँ से कठोर पढ़ ले तो अगर इस तरह की बात कहीं क्लासरूम में होती है तो बच्चा लिखने में रुचि नहीं लेगा, यानी कि बच्चे लिखने में रुचि नहीं लेंगे, ऑप्शन नंबर टू। भाषा शिक्षण के रूप में आपका प्रथम दायित्व है, क्या दायित्व है? बच्चे भाषा प्रयोग में रुचि लें, क्योंकि जब रुचि लेगा तभी वो भाषा को सीखेगा। अगर आपको कोई भी भाषा सीखनी है, मान लिया आपको इंग्लिश नहीं आती, अगर इंग्लिश में आप रुचि नहीं लेंगे तो आपको ऐसा लगेगा, डर लगेगा उससे, और आपको कभी सीख नहीं पाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। हिंदी के तीस क्वेश्चन देखे आपने, तीस में से आपके जितने सही हो रहे हैं वो बताएं कमेंट सेक्शन में। और ये वीडियो जिनका पेपर इक्कीस दिसंबर का था पेपर टू, उनको भेजें, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को दबा के रखें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो चैनल पर मिलती रहे। ठीक है, आशा करता हूँ वीडियो को पस, आपको पसंद आई होगी।
और एक चीज़ और, अभी मैं आपको आपका जो कन्फ्यूज़न है आंसर की वाला वो भी मैं दूर कर देता हूँ। आपको शाम इस वीडियो के बाद या इस वीडियो के साथ ही आपको वो वीडियो भी मिल जाएगी, ठीक है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को दबा के रखें। Thank you.